What's up everyone, welcome back to the channel, आज हम लोग शुरू करने वाले हैं एक नया चाप्टर जिसका नाम है Employment and Unemployment, कुछ बुक्स में Employment Related Issues के नाम से मेंशन हुआ हुआ है, but doesn't matter, Employment और Unemployment हम लोग कवर करने वाले हैं इस पूरे चाप्टर में, तो I think ये वीडियो आप लोग के पास 10 बजे आ र Achievement, तो Congratulation to all of you कि आप लोग पूरा कर पा रहे हो, साथ साथ और अपनी studies को एक अच्छे manner में speedily cover कर पा रहे हो, तो चलो, शुरू करते हैं जल्दी से, बस अगर ये सब efforts, ये hard work आपको अच्छा लग रहा है, तो यार, share जरूर करना, और जिन्होंने भी subscribe नहीं करा, तो गाइस शुरू करते हैं, हम लोग कुछ basic concepts के साथ, chapter का नाम है basically employment and unemployment, बट जादा जो बात होने वाली है, वो unemployment की होने वाली है, employment का क्या है, employment तो अच्छे चीज़ है, इस chapter में जो mainly बात होगी, वोगी unemployment की, तो start करते है, what actually is unemployment, unemployment हिंदी में क्या बोलते हैं, बेरोजगारी कि particular इंसान के पास काम नहीं है, जॉब नहीं है, उसको हम क्या बोलते हैं, unemployment, तो unemployment refers to a situation when a person, when your people are willing as well as able, दो चीज़े चाहिए, willingness, मैं काम करना भी चाहता हूँ, और मेरी ability भी है, मैं उस चीज़ को करने के लायक भी हूँ, कई लोग होते हैं काम करना ही नहीं चाहते, तो व वो able भी हैं, उस particular wage rate पे, but they do not get work, और उनको काम नहीं मिल रहा, लोग willing भी है, able भी है, काम करना भी चाहते हैं, लेकिन काम नहीं है, उसको हम unemployed बोलेंगे, worker क्या होता है, an individual engaged in some production activity, किसी भी तरीके कि अगर कोई इंसान production activity कर रहा है, तो वो worker है, अगर मैं पढ़ा रहा हूँ तो मैं भी worker हूँ, अगर मैं business कर रहा हूँ, तो भी मैं worker हूँ, मैं job कर रहा हूँ, मैं तो भी worker हूँ, मैं किसी भी तरीके के अगर production activity कर रहा हूँ, तो मैं worker हूँ, कितने तरीके के workers हो सकते हैं, दो तरीके के, एक होते है self-employed, एक होते है hired, नाम से ही समझ सकते हो, self-employed ज और बिजनेस और प्रोफेशन जो लोग काम कर रहे हैं अपने खुद के बिजनेस या प्रोफेशन में वो होते हैं Self-Employed उनको बदले में क्या मिलता है एं profits कि अम आते हैं तो self-employed आसान हो जाता है hired कौन से होते है people hired by others जो किसी और के लिए काम करते है they earn salary और wages उन्हें salary या फिर wages मिलती है उन्हें hired workers बोलते है अब इसको दो parts में categorize करा गया है casual और regular casual कौन से होते हैं जो daily wages होते हैं जो daily काम करेंगे daily कमाएंगे बात खतम उनकी कोई fixed salary नहीं होती तो वो लोग daily काम करेंगे they are like daily wages और उनके पास कोई social security benefits नहीं होते they are not entitled to any sort of social security benefits यानि उनका कोई pension कोई provident fund कोई gratuity, किसी तरीकिया कोई insurance कुछ नहीं होता बस वो daily wages होते हैं उनको कौन सा workers बोलूँगा hired में casual काम तो किसी और के अंडर करेंगे और वो casual workers हैं कुछ होते है regular जो permanent hired है by bank by any company उनको salaries मिलती है उनके काम के बदले में तो वो कौन से होते हैं regular workers they are on permanent jobs they are entitled to social security benefits इनने social security benefits मिलते हैं तो दो topics cover होते हैं ये अब हमारे पास एक important है साउधान इंडिया सवाल labor supply, labor force और workforce labor supply, labor force, workforce amount of labor which a worker is willing to offer at a particular wage rate दो चीज़े ज्यान रखनी है एक तो wage rate और इस particular wage rate पे मैं कितना labor करने वाला हूँ the amount of labor that a worker is willing to offer मैं offer करूँगा at a particular wage rate मेरे wage rate पे like suppose मुझे का गया कि आपको अपनी organization में 20,000 रुपे देंगे 20,000 मैंने का ठीक है सार अगर आप 20,000 रुपीज दो होगे तो इस 20,000 के लिए तो मैं 5 hours ही काम करूँआ let's suppose मैंने बोला कि मैं 5 घंटे काम करूँआ तो that is my labor supply the amount of labor which a worker is willing to offer at a particular wage rate wage rate is important ठीक है labor force क्या होदा है number of workers actually working और are willing to work this is not related to wage rate मैं कह रहा हूँ कि भाई मैं तो काम कर रहा हूँ या मैं काम करने के लिए ready हूँ मुझे पैसे से मतलब नहीं है मुझे आप बस काम दे दो तो number of persons actually working और willing to work जो काम करना चाह रहे हैं this is not related to a wage rate इसको क्या बोलूँगा labor force और work force क्या है देखो आप ध्यान देना workforce क्या है actually working labor force में दो लोग आये थे जो काम कर रहे है या जो काम करना चाहते हैं let's suppose मैंने बोला कि total economy में 60 लोग है 40 काम कर रहे है 60 काम करना चाहते है तो ये 100 हो गए ये काम कर रहे है ये अभी कर नहीं रहे करना चाहते है ठीक है अब अगर मैं ये वाले हटा दू जो काम करना चाहते है बस मुझे देखना है कितने काम कर रहे है that is workforce that is workforce क्या बोला the number of persons actually working is workforce तो क्या मैं ये बोल दूँ क्या labor force में से अगर ये वाले हटा दू तो हमारे पास workforce आ जाएगा correct है अब देखो बेरोजगार कितने हुए भाई बेरोजगार कितने हुए ये तो बेरोजगार हुए 60 क्योंकि ये तो actual में काम कर रहे है तो क्या होगा labor force देखो labor force 100 का था minus workforce जो actually काम कर रहे है 100 minus 48 आथो 60 आ जाएगा ये आ जाएगे number of persons unemployed unemployed मतलब बेरोजगार बेरोजगार कौन से होंगे जो काम नहीं मिल रहा जिने बात समझ रहे हो जिने काम नहीं मिल रहा तो labor force minus workforce इसमें से ये हटा दो actually working हटा दो तो जो काम करना चाहते हैं वो आ जाएगे काम नहीं है ठीक है दुबारा से समझो सबसे पहले labor supply जो supply करूँगा मैं अपनी labor corresponding to a wage rate ठीक है labor force इससे wage rate का कोई मतलब नहीं है दो लोग आते हैं इसके अंदर एक जो actually काम कर रहे हैं दूसरे जो करना चाहते हैं इन्हें हटा तो actually काम करने वाले आ जाएंगे ये मेरा workforce हो गया clear हुआ फिर एक formula unemployment का बता दिया labor force minus workforce चोटे-चोटे points है जल्दी से screenshot लो फिर चलते हैं next topic की तरह अब हमारे पास कुछ data वाले questions आते हैं जो कि बहुत important नहीं है और even बहुत सारे ऐसा unimportant data दिया है जिसको आपको ध्यान नहीं देना तो data से related जो भी होगा मैं exam से पहले आपको revise करा दूँगा बट जो कुछ important data है वो मैंने लिखा है सबसे पहले जो हमारा size of workforce है उसको check कर लो कि कैसे divided है देखो जितना भी workforce है workforce क्या होता है जो actually working है जो actual workforce है उसमें male percentage 70% है यानि अगर 100 लोग काम कर रहे है तो उसमें 70 males होंगे और 30 females होंगी ठीक है 30% female अब अगर हम total देखे कि यार rural और urban workforce कितना है कि अगर 100 लोग काम कर रहे है male female को छोड़ो total 100 लोग काम कर रहे है तो उसमें से 70% rural areas से होंगे और 30% urban areas से होंगे जानि कि urban areas में अभी भी काम की कम ही है 70% rural areas से देखने को मिलेंगे 30% urban areas से अब rural areas से let's suppose 100 लोग मिले तो 100 में 58% लगबग male होंगे और 41% female होंगे ठीक है urban areas में अगर 100 लोग मिले let's suppose यह 30% सो होते सो लोग मिले तो में लोगे 64.7% और फीमेल होगा 35.3% डेटा में वेरी फ्रम बुक टो बुक येर तो येर अलग अलग डेटा हो सकता है बट आप लोग को में जो चीज समझनी है वो समझनी है कहां जादा कहां कम एक्जाक नंबर्स पर मत जाओ बट एक में या तर्शरी में तो देखो प्राइमरी में इंडिया में प्राइमरी यानि अग्रिकल्चर सेक्टर ओल्मोस्ट 43% लोग 44% लोग अभी आज भी 43.8 लगबग 44-45% लोग आज भी प्राइमरी सेक्टर में सेकिंडरी में अभी कम है प्रड़क्शन सेक्टर कोई बहुत ज पे हैं हमारे पास tertiary sector फिर उसके बाद number three पे हमारे पास आता है secondary sector इस तरीके से हमारी workforce engaged है correct तो कुछ यह data based question थे जो हमने cover up करें इसके बाद हमारे पास कुछ छोड़ी चोड़ी terms आती है जैसे सबसे पहले आता है jobless growth jobless growth देखो growth हो रही है लेकिन jobs नहीं है jobless growth यह कब होता है जब किसी भी economy में production बढ़ रहा है जल्दी जल्दी तेजी तेजी से production बढ़ रहा है कैसे production बढ़ रहा है कोई अच्छी technology ले आए कुछ अच्छी machines ले आए कुछ नहीं innovation निकाला लेकिन employment नहीं generate कर पा रहेगी उतनी ही labor में वो काम बढ़ गया तो growth तो हो रहा है but jobs नहीं generate हो रहे है उसको बोलते है jobless growth it refers to a situation when GDP is increasing owing to increase in technology main जो GDP बढ़ रहा है वो technology की वज़े से बढ़ रहा है without any rise in level of employment रोजगार नहीं मिल रहा लोगों को आपने computer दो लगा दिये एक की जगा काम तो हो जाएगा अच्छे से लेकिन लोगों को थोड़े ना काम मिलेगा यह main चीज है फिर आता है casualization of workforce what is casualization देखो हमने क्या बोला हमने बोला कि worker दो तरीके के होते हैं एक होते है self employed एक होते है hired फिर hired भी दो हते है एक होते है regular एक होते है casual तो पहली बात तो casualization जब भी आएगा हम hired workers की बात कर रहे हैं किसी और के लिए काम करते हैं अब अगर मैं कहीं और hired हूँ और मुझे अपना काम एक regular काम नहीं मिल रहा मतलब मुझे बस casual labor मिल रही है casual का मतलब वो ही कि आज मिली कल पता नहीं मिली daily wages वाला काम मिल रहा है तो वो लोग अगर ऐसे लोग बढ़ते जा रहे हैं किसी economy में उसको बोलते है casualization यानि कि अगर किसी economy में ऐसे लोग जादा हैं जिनके पास permanent work नहीं है वो बस daily का काम करते हैं वो दिहाडी वाले लोग तो उनको casualization कहा जाता है अगर हमारे जो casually hired workers हैं उनका percentage तेजी से बढ़ता है तो उसको हम क्या बोलते हैं casualization इसके साथ साथ एक और important term आता है informalization बस आज की इस वीडियो में वो topic और पूरा करते हैं फिर आज की class को समाप्त करते हैं जल्दी से इसका screenshot ले लो फिर आगे बढ़ते हैं informalization तो last topic हमारे पास आता है informalization अब informalization समझने के लिए मुझे पहले आपको इधर लेकर आना है देखो workers को मैंने दो categories में डिवाइड करा formal और informal formal workers कौन से हैं जो organized sector में काम करेंगे जैसे की government departments हो गए जिनको सारे social security benefits मिलते हैं जो trade unions बना सकते हैं मतलब अपने काम में safe हैं secure हैं वो सब formal workers होते हैं the workers work in organized sector they are entitled to social security benefits they are protected by labor laws labor laws से protect करा गया है they can form trade unions वो trade unions बना सकते हैं यह trade unions नहीं बना सकते हैं इनके लिए कोई labor laws भी नहीं है इन्हें कोई social security benefits भी नहीं मिलते they work in unorganized sector यानि वो ही दिहाड़ी वाले लोग समझे रहो वो जब unorganized वाले हो जाते हैं तो जो workers formal है वो सारे यह characteristics लेते हैं और जो informal है उनके यह characteristics होते अब what actually is informalization अगर informal workers बढ़ते जा रहें और formal कम होते जा रहें इसी situation को क्या बोलते हैं हम लोग informalization it refers to a situation when the percentage of workforce in formal sector tends to decline formal कम होगा and in informal sector tends to rise informal sector में तेजी से बढ़ रहा है तो अगर informal sector में तेजी से लोग बढ़ रहे हैं बढ़ रहे हैं बढ़ रहे हैं यानि वोई unorganized sector में जा रहे तो उस situation को क्या बोलते हैं in formalization important जवाल है अच्छे से कर लेना बस जी अब इस पार्ट के लिए इतना ही मैं भी थक गया हूँ consistent वीडियो बना रहा हूँ 4-5 भी वीडियो है बिना रुके तो अभी इतना ही रखते हैं इस पार्ट में मैं भी आता हूँ एक छोटा सा break लेके आप लोगों तक वीडियो आएगा अब इसके दो घंटे के बाद तो तब तक के लिए इस पार्ट को प्रिपेर कर लेना next पार्ट में chapter हो जाएगा complete फिर बचेंगे 2-3 chapters और इंडियानी को आज ही खतम करके मानेंगे अभी के लिए इतना ही thank you so much